हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Rekha और Rekha the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं ulta burger recipe. बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ulta burger बहुत ही यूनिक रेसिपी है। आप ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में जब चाहें तब बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ulta burger बनाने के लिए हमने चार बड़े साइज के आलू उबाल के मैश करके रखे हैं। आलू के साथ में हमने ली है एक बड़े साइज की शिमला मिर्च जो एकदम बारीक कट करके रखी है। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। एक बड़े साइज का प्याज, एक गाजर, ये भी हमने बिल्कुल बारीक कद्दूकस करके रखी है। अब हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। छोटा आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाला है, ये कलर के लिए डाला है, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है। लाल मिर्च पाउडर। सभी मसाले हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लिए हैं। अब सभी सब्जियों को और मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी सब्जियों को और मसालों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम डाल रहे हैं ब्रेड क्रम्स। लगभग पाँच से छह चम्मच हमने यहाँ पे ब्रेड क्रम्स डाल दिए हैं। ब्रेड क्रम्स को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ulta burger बनाने के लिए हमारा देखिए आलू बिल्कुल रेडी हो चुका है, कलर भी बहुत बढ़िया आया है। आइए आलू को साइड में रख देते हैं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब हम burger के लिए मेयो तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे बिना फ्लेवर वाली मेयो ली है, लगभग चार चम्मच हम ले लेंगे। लगभग दो चम्मच के आसपास हम ले लेंगे टमाटो केचप। छोटा आधा चम्मच हम ओरिगेनो डाल देंगे, ये फ्लेवर के लिए है। छोटा आधा चम्मच हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे। छोटा आधा चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है। सभी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। burger के लिए हमारी मेयो बिल्कुल रेडी है, बहुत ही बढ़िया लग रही है और कलर भी बहुत बढ़िया आया है। अब हमारा आलू का मसाला भी रेडी है, मेयो भी रेडी है। अब हम फटाफट से burger बनाने की तैयारी कर लेते हैं। ulta burger बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं ब्रेड की स्लाइस। अब हम ब्रेड लेंगे और इसको इस तरह से कटोरी से या ग्लास से कट कर लेंगे। इस तरह से हमें ब्रेड कट कर लेनी है। ये वाला जो पार्ट है इसको हमें फेंकना नहीं है, इसके हम ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेंगे। इस तरह से तोड़ करके और जार में डाल के हम इसको बारीक पीस लेंगे। सभी पीस देखिए हमारे कट हो गए हैं और बहुत बढ़िया लग रहे हैं। अब हम फटाफट से ulta burger बना लेते हैं। कट करे हुए ब्रेड के पीसेस पे अब हम मेयो लगा लेंगे।
अब हम चीज़ को कद्दूकस कर देंगे। चीज़ कद्दूकस कर दी है। अब हमने एक ब्रेड की स्लाइस ली है, इस पे हम वापस से मेयो लगा देंगे। ये देखिए, इसको इस तरह से इससे कवर कर देंगे। ब्रेड स्लाइस से मैंने इस स्लाइस को कवर कर दिया है और बहुत बढ़िया लग रही है। इसी तरह से हम सारे पीसेस तैयार कर लेंगे। सभी पे चीज़ डाल देंगे। दूसरी स्लाइस पे भी हम मेयो लगा देंगे और कवर कर देंगे। बहुत आसान रेसिपी है, आप जब चाहें ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर आप बना सकते हैं। इस तरह से हमने थोड़ा सा आलू लिया है और देखिए इसको इस तरह से हम फैला लेंगे हाथ पे। अगर आलू का मसाला चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा सकते हैं। आलू को इस तरह से हमने फैला लिया है। ब्रेड की स्लाइस तैयार की थी उसको इस तरह से आलू पे रख दिया है। अब हम थोड़ा सा आलू और लेंगे, उसको भी इसी तरह से हाथ पे फैला लेंगे और इसको इस पे इस तरह से कवर कर देंगे और चारों तरफ से अच्छी तरह से इसको चिपका देंगे। देखिए सब तरफ से मैंने ब्रेड की स्लाइस को आलू से कवर कर दिया है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इसी तरह से हम सारे पीसेस बना के तैयार कर लेंगे। सभी बर्गर बन बना के हमने रेडी कर लिए हैं। अब हमने एक बाउल लिया है, इसमें हम डाल देंगे चार चम्मच मैदा। मैदा या कॉर्नफ्लोर जो आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका पतला घोल तैयार कर लेंगे। मैदा को हमने पानी में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और देखिए पतला घोल बन के तैयार हो गया है। और ब्रेड क्रम्स भी हमने तैयार कर लिए हैं। तैयार किए हुए ब्रेड क्रम्स भी मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। अब हम इस तरह से एक बर्गर बन को लेंगे और जो हमने मैदा का घोल तैयार किया है इसमें आहिस्ता आहिस्ता डिप कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने डिप कर लिया है। ब्रेड क्रम्स पे रख देंगे और अच्छी तरह से इसको ब्रेड क्रम्स से कवर कर लेंगे। ये देखिए सब तरफ से बहुत अच्छी तरह से कवर हो गया है। इसी तरह से हम सारे पीसेस को तैयार कर लेंगे।
ऑयल भी हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। बहुत अच्छी तरह से सब तरफ हमने ब्रेड क्रम्स को लगा लिया है। सभी बर्गर बन हमने रेडी कर लिए हैं और ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब हम एक एक पीस लेंगे और आहिस्ता से इसको ऑयल में डाल देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। और burger को जब हमने कढ़ाई में डाल दिया है उसके बाद हमें बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी है, नहीं तो जो हमारा बर्गर बन हमने तैयार किया है वो टूट जाएगा। देखिए आहिस्ता से पलट देंगे। एक साइड हमारी बहुत अच्छे से सिक के तैयार हो चुकी है। देखिए दूसरी तरफ से भी हमारा बर्गर बन बिल्कुल बहुत अच्छे से बनके तैयार हुआ है। बहुत ही अच्छा कलर आया है और बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसको कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे पीसेस तैयार कर लेंगे। देखिए ऑयल भी नहीं भरा है, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। दूसरा पीस भी देखिए मैंने आहिस्ता से कढ़ाई में डाल दिया है। इसी तरह से हम सारे पीसेस को तैयार कर लेंगे। हमारे बर्गर्स बिल्कुल रेडी हैं और हमने सर्व भी कर दिए हैं। लुकिंग में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो फ्रेंड्स आप रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.